हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज में। आज का टॉपिक है कि rajkaj portal पर जो हमें online Dak प्राप्त होती है, या तो हमारे एचओडी डिपार्टमेंट से या हमारे अधिकारी लेवल से, तो उन Dak को हम online किस प्रकार देखेंगे एंड उनके जो attachment होते हैं वो हम किस तरह देखेंगे और उन्हें किस प्रकार डाउनलोड करेंगे एंड साथ ही वो जो Dak है उसे हम efile में कैसे अटैच करेंगे। आइए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो कर लीजिए। यहाँ मैंने rajkaj portal पर लॉगिन किया हुआ है, ये सभी को आता है। इसके बाद अगर हमारे पास कोई Dak आती है, online Dak आती है, या तो एचओडी से या हमारे अधिकारी से, तो यहाँ हमें फोर्थ नंबर पे ऑप्शन मिल रहा है डाक्स का, इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ हमें दिख जाएगा कि हमारे पास कितनी Dak पेंडिंग है। पेंडेंसी में हमें दिख जाएगा कि कितनी प्रकार की Dak हमारे पास आई हुई है। अब हम ये देखेंगे कि इस Dak को ओपन कैसे करेंगे। यहाँ आपको दिख रहा होगा, किसी भी एक Dak को ले लेते हैं, मैं फोर्थ नंबर वाली Dak को ले लेता हूँ। इसके चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ जो ब्लू में लिखा हुआ है इसके ब्लू वाली लाइन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम ब्लू वाली लाइन पे क्लिक करेंगे, जो भी हमारे पास लेटर online प्राप्त हुआ है वो हमें यहाँ से दिख जाएगा किस रेफरेंस में प्राप्त हुआ है। हम चाहें तो उसको यहाँ से इस वाले ऑप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड का बटन दिख गया है, और चाहे तो इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि हम केवल इसी का प्रिंट लेके रह जाते हैं, हम ये नहीं देखते हैं कि इसमें कोई attachment भी आए हैं या नहीं आए हैं। तो attachment देखने के लिए हमें क्या करना होगा, या इसके ऊपर ही आपको attachment का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ देखिए ग्रे लाइन है, इस पर attachment लिखा हुआ है, इस पर हमें सबसे पहले क्लिक करना है। इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास दो तरह की फाइल ओपन होगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसका मतलब है कि एक फाइल तो वो है जो ये लेटर है और एक फाइल वो है जो इसके attachment है। attachment वो है, ये सेकंड नंबर वाला जो है ये इसका attachment है। इस पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे एक बार सेलेक्ट करके। जैसे ही हम attachment पे क्लिक करेंगे, जो हमारे सामने पहले हमारा जो मेन ऑर्डर आया था वो दिख रहा था, लेकिन अब हमें जो इसके साथ संलग्न दस्तावेज आए वो भी प्रदर्शित हो रहे हैं यहाँ पे। अब इसको हमें डाउनलोड कैसे करना है इस attachment को, तो यहाँ पे आपको दो निशान दिख रहे हैं, इसमें नीचे वाले निशान पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ऊपर जो ये फाइल आजकल ये डाउनलोड होती है ये ऊपर जाके दिखती है, तो इस पे डाउनलोड करके हम इस फाइल को यहाँ से ओपन कर सकते हैं। मैं एक बार ओपन करके भी दिखा देता हूँ आपको।
ये फाइल यहाँ से ओपन हो गई। इसमें दो पेज attachment के हैं, तो ये पेज भी हमें साथ में उसके निकाल लेने हैं। अभी मैं इसको यहाँ से क्रॉस कर देता हूँ। ये तो हुई बात कि हम जब dak प्राप्त होगी उसे कैसे देखेंगे और उसके online attachment कैसे देखेंगे और उसे डाउनलोड कैसे करेंगे। ये हो गई ये वाली प्रक्रिया। अब ये जो फाइल है, इस फाइल को हमें किस efile के साथ अटैच करना है, ताकि जब हम online फाइल चलाएंगे तो डायरेक्ट हमें उसमें पीयूसी अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो dak है हमें डायरेक्ट वहीं मिलेगी। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ऊपर ही ऊपर की साइड आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड टू फाइल का। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है। आपको सबसे पहले ऐड टू फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और मैं एक चीज़ और बता दूं, ऐड टू फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद मान लीजिए कोई dak आपके पास गलती से आ गई है, तो आपके पास वापस से यहाँ पे सेंड टू एनीवन करने का ऑप्शन है, जिससे भी संबंधित dak है तो आप उसको वापस से फॉरवर्ड कर सकते हैं। अभी हम ऐड टू फाइल पे चलते हैं, इस पे क्लिक करेंगे। ऐड टू फाइल पे क्लिक करते ही हमारे पास वो सभी फाइल्स ओपन हो जाएगी जिनका हमने क्रिएशन किया हुआ है efile के रूप में। जो भी हमारे डेली यूज़ में आती है फाइल्स, उन सभी के हमने efile यहाँ बनाई हुई है। अब वो जो लेटर है वो किस फाइल से संबंधित है, उसके आगे सिर्फ आपको यहाँ पे चेक बॉक्स पे टिक करना है। यहाँ हम चेक बॉक्स पे टिक कर लेंगे। चेक बॉक्स पे टिक करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ नीचे ऑप्शन दिया हुआ है ऐड टू फाइल का, इस पे हमें वापस से क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे तो ये जो dak हमने भेजी है हमारी फाइल में, वो हमें किस प्रकार देखनी है कि वो वहाँ पहुँची है नहीं पहुँची है। हमें वापस से यहाँ पे इनबॉक्स के नीचे efile का ऑप्शन मिला हुआ है, इस पे हम क्लिक करेंगे। फिर हमने जिस फाइल में भी उसको अटैच किया है वो फाइल यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद जो ये ग्रीन लाइन है इस पे हमें क्लिक करना है। इसका मतलब ये ग्रीन लाइन जो भी है फाइल नंबर, इस पे हमें क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट कर लेंगे। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे, यह हमारे सामने ये फाइल ओपन हो जाएगी। अब वो जो dak हमने ऐड टू फाइल करी थी उसे हमें कहाँ देखना है, यहाँ जो पीयूसी का ऑप्शन दिया हुआ है इस पे हमें क्लिक करना है। पीयूसी पे क्लिक करते ही हम देखेंगे कि जो हमने dak यहाँ भेजी थी वो हमारे सामने यहाँ प्राप्त हो चुकी है। अब इसे आप यहाँ देख सकते हैं, dak पूरी प्राप्त होगी, जो भी तीन पेज थे उसमें attachment विद dak, तो हमें यहाँ पे वो dak पूरी प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ पे हमें नेचर आप देख सकते हैं, नेचर का मतलब हो गया यहाँ से dak, ये हमें dak के रूप में प्राप्त हुई है, इसलिए इसका मतलब ये dak वाले ऑप्शन में हमें दिखेगा। इस तरह आपको आपके dak के online attachment देखने हैं और dak को ऐड टू फाइल करना है। अगर आपको ये प्रोसेस पसंद आया हो तो आप वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.